दोस्तों, क्या आप जानते हैं आज जिस surgery की वजह से हम अपने रूप को पूरी तरह से बदल देते हैं और इसे डॉक्टर्स का वरदान समझते हैं, ये सब एक शख्स की वजह से ही मुमकिन हो पाया है। बहुत साल पहले दोस्तों, एक महर्षि ने इस surgery की खोज की थी और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि surgery में इस्तेमाल करने वाले औजार का भी खुद ही आविष्कार किया था। आखिर यह बुद्धिमान इंसान था कौन और इन्होंने कौन सी surgery की और surgery करने के बाद जो हुआ उसे सुनकर तो आपके भी होश उड़ जाएंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। इस महान शख्स का नाम है दोस्तों Sushruta. ये पहले के समय में एक बहुत ही सभ्य महर्षि हुआ करते थे। जैसा कि इनके नाम का मतलब है कि जिनकी ख्याति सबने सुनी हो, ठीक वैसा ही इनका काम था। इन्हें न सिर्फ उस समय में खूब सफलता हासिल हुई बल्कि आज भी लोग इन्हीं के मेडिकल स्किल्स को फॉलो करते हैं। आज लोग इन्हें father of surgery के नाम से जानते हैं और आज बड़े-बड़े डॉक्टर्स भी इन्हीं के द्वारा बनाई हुई चीजों का इस्तेमाल करते हैं। चलिए Sushruta के बारे में शुरुआत से जानते हैं कि कैसे ये एक महर्षि से इतने बड़े सर्जन बने और इन्होंने किस तरह बिना किसी इंस्ट्रूमेंट के surgery की। लेकिन इसके बारे में जानने से पहले दोस्तों, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये बात है आज से करीब 2600 साल पहले की। Sushruta उत्तर प्रदेश के एक पुराने शहर Kashi, जिसे आज हम Benares या फिर Varanasi के नाम से जानते हैं, ये वहां पर रहा करते थे। उस समय जो लोग साधु या फिर ज्ञानी हुआ करते थे तो लोग उन्हें महर्षि के नाम से पुकारा करते थे। ऐसे ही Sushruta का नाम भी महर्षि पड़ गया। Sushruta को यह ज्ञान Kashi के महाराज काशीराज देवोदास से मिला था। इन्होंने ही Sushruta को दवाइयों के बारे में नॉलेज दी और इन्हीं की वजह से Sushruta एक सफल चिकित्सक बन सके। Sushruta के पास ज्यादातर वो लोग आते थे जो युद्ध में घायल हुआ करते थे या फिर जिन लोगों को राजा सजा सुनाते थे, उनका Sushruta इलाज किया करते थे। पहले के समय में राजा मुजरिमों की सजा के तौर पर नाक काट दिया करते थे और इन्हीं सब लोगों की मदद करने के लिए Sushruta के दिमाग में surgery का आइडिया आया। Sushruta अपने समय के जाने माने वैद्य थे, इसलिए हर कोई इन्हीं के पास इलाज करवाने के लिए आता था। जब Sushruta के पास एक इंसान जिसकी नाक काट दी गई थी वो मदद के लिए आया तो Sushruta ने rhinoplasty surgery की मदद से उसकी नाक को पहले की तरह जोड़ दिया। इस surgery में Sushruta ने इसके लिए एक पत्ते का इस्तेमाल किया। पहले वो जख्म का नाप लिया करते और फिर इतना ही हिस्सा गोश्त का गाल से हटाकर नाक पर चिपका दिया करते और ऐसे ही इन्होंने rhinoplasty surgery की शुरुआत की और ये सफल भी हुई। अगर आप Sushruta के मेडिकल स्किल्स के बारे में जानना चाहते हैं तो इसकी पूरी जानकारी आपको Banaras Hindu medical college IIT BHU में मिल जाएगी। Sushruta samhita एक किताब में Sushruta की हर एक जानकारी मौजूद है। इस किताब में 180 चैप्टर हैं, 1100 बीमारियां हैं और 121 इंस्ट्रूमेंट्स हैं। इसमें करीब 650 बीमारियों की दवाएं हैं। इन दवाइयों में पेड़ से लेकर जानवरों और बहुत सी चीजों का इस्तेमाल किया गया है और साथ ही इसमें 300 से भी ज्यादा प्रोसेस बताए गए हैं। ऐसे ही अगर कोई इन किताबों को पढ़ना चाहता है तो उसे मेडिकल की पूरी जानकारी मिल जाएगी।
क्योंकि दोस्तों इसमें हर बीमारी का इलाज और उसका पूरा प्रोसेस बताया गया है। उस समय में जहाँ डॉक्टर्स का नामो निशान नहीं था, वहाँ Sushruta ने लोगों की जान बचाई, इसलिए Sushruta को इतनी बड़ी उपाधि हासिल हुई है। Sushruta को अब surgery करने का तरीका तो आ गया था, लेकिन उनके पास इंस्ट्रूमेंट की कमी थी। आपको जान के हैरानी होगी कि ये सारे इंस्ट्रूमेंट Sushruta ने नेचर से इंस्पायर होकर बनाए हैं। जहाँ बिल्ली के पंजे को देखकर Sushruta ने कैट्स बो बनाया। ये इंस्ट्रूमेंट आज भी डॉक्टर्स खाल और चर्बी हटाने के लिए यूज करते हैं ताकि वो ऑर्गन तक पहुँच सके, और जो इंस्ट्रूमेंट है वो पक्षियों की चोंच से इंस्पायर होकर बनाए गए हैं। ऐसे ही दोस्तों और भी टूल्स Sushruta ने खुद बनाए हैं। वहीं अब Sushruta के पास surgery का प्रोसेस था और साथ ही अब उनके पास इंस्ट्रूमेंट भी थे, लेकिन किसी भी मरीज को बेहोश किए बिना surgery करना नामुमकिन था। इसलिए इस बार Sushruta ने आयुर्वेद को चुना और कुछ ऐसे पत्ते जड़ी बूटियों का घोल बनाया जो बिल्कुल एनेस्थीसिया, जिसे आज बेहोश करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, बिल्कुल वही बनाया और लोगों को इससे बेहोश किया। Sushruta ने अपनी किताब sushruta samhita में यह भी बताया है कि उन्होंने कैसे बिना किसी इंस्ट्रूमेंट और चाकू के बिना ही मरे हुए इंसान के बारे में जांच पड़ताल की और देखा कि कैसे एक जिंदा शरीर पर यह तकनीक इस्तेमाल करके लोगों की मदद की जा सकती है। और वो ऐसे ही मरे हुए लोगों पर अलग-अलग एक्सपेरिमेंट्स करते और नई-नई सर्जरीज का पता लगाते। इसके लिए उन्होंने एक खास तरीका अपनाया था जिसमें वो मरे हुए लोगों का शरीर लेते और उसे पानी में पूरी तरह घुलने या फिर सड़ने तक रहने देते और फिर इस शरीर का समय के साथ-साथ अध्ययन करते। ऐसे ही उन्होंने शरीर के हर एक लेयर और हर एक ऑर्गन के बारे में पता लगाया। इन्हीं एक्सपेरिमेंट में Sushruta को बहुत सा ज्ञान हासिल हुआ। ये एक्सपेरिमेंट Sushruta और बाकी लोगों के लिए बहुत ही मददगार साबित हुए। इससे Sushruta ने सिजेरियन surgery, एब्डोमिनल surgery और साथ ही साथ ब्रेन surgery का भी तरीका सीख लिया और इन जानलेवा सर्जरीज को भी अपनी विद्या में शामिल कर लिया। Sushruta जहां rhinoplasty के लिए फेमस थे, तो वहीं वो मोतियाबिंद surgery की वजह से भी जाने जाते थे। इस प्रोसेस का तरीका sushruta samhita के वॉल्यूम उत्तरांतरा में अच्छे से बताया गया है। इस surgery को भी Sushruta ने बिना किसी एडवांस इंस्ट्रूमेंट के बिना ही किया था और अपने मकसद में ये कामयाब भी हुए। ऐसे में sushruta samhita को पर्शिया के खिलाफ अल मंसूर ने इस किताब को अरबी भाषा में ट्रांसलेट किया और इस किताब का नाम रख दिया गया किताब अल Sushruta. ये किताब दोस्तों बहुत सी भाषाओं में ट्रांसलेट की गई, जैसे हैसल ने Sanskrit स्क्रिप्ट को लैटिन में ट्रांसलेट किया और म्यूलर ने जर्मन में किया। ऐसे ही ये किताब दिन पर दिन जगह जगह फैलती गई। ऐसे में जब सत्रह सौ बानवे में ब्रिटिश आर्मी की लड़ाई मैसूर के टीपू सुल्तान के साथ हो रही थी, तो टीपू सुल्तान ने अपने एक बंदी को सजा के तौर पर नाक कटवाने का ऐलान किया था, जिसके बाद उस इंसान की नाक काट दी गई। लेकिन पास के गाँव में रहने वाले कुम्हारों के कबीले ने Sushruta के प्रोसेस को फॉलो करके दोबारा से उस इंसान की नाक को पहले जैसा बना दिया। ये surgery ब्रिटिश के दो सर्जन थॉमस और जेम्स ने अपनी आँखों से देखी और इसके बारे में इन्होंने साल सत्रह सौ चौरानवे में अपने देश की British magazine the gentle magazine में लिखा और इस मैगजीन की मदद से ही surgery की यह पुरानी तकनीक लोगों को पता चली। लेकिन एक समय में आकर Sushruta की पहचान बिल्कुल खो गई थी और कोई भी Sushruta के इस अद्भुत ज्ञान के बारे में नहीं जानता था। यही वजह थी कि विराज कुंजलाल ने अब इस स्क्रिप्ट का इंग्लिश में अनुवाद कराया तो इसे इतनी पहचान नहीं मिली। लेकिन फिर वो समय भी आया जब Sushruta का ज्ञान पूरी दुनिया में चर्चा का विषय बना। लेकिन कब और कैसे, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। ये बात है बीसवीं सदी की, जब हर कोई आयुर्वेद की तरफ बढ़ रहा था, तभी इन लोगों को Sushruta के मेडिकल और इसके प्रोसेस के बारे में जानकारी मिली। Sushruta samhita की सबसे खास स्क्रिप्ट पाम स्क्रिप्ट है, जिसे बहुत ही सेफ्टी से यूएस के लॉस एंजलिस में म्यूजियम ऑफ आर्ट में रखा गया है। Sushruta की वजह से ही आज भारतीय मेडिकल साइंस इतनी ऊंचाइयों पर पहुंच पाया है। इसलिए 620 B.C के उस समय को गोल्डन एज ऑफ surgery का नाम दिया गया। दोस्तों, ऐसे ही Sushruta को आज फादर ऑफ ऑल surgery के नाम से नहीं जाना जाता है। इन्होंने कमाल की सर्जरीज की और अपने आप को साबित किया। इन्हें हर एक ऑर्गन की surgery के बारे में बहुत अच्छी नॉलेज थी। दोस्तों, क्या आप इस surgery के देवता के बारे में पहले से जानते थे? मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और आने वाली वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियोस आपसे मिस ना हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.